Welcome to back basic mathematics में एक बार फिर से आपका स्वागत करते हैं और हमारे यूट्यूब चैनल 37 लर्नर में एक बार वही कहानियाँ जो सब्सक्राइब करते हैं। BPS 5 To 15 की जॉब के हवाले से जो आईबीए सक्खर जो टेस्ट कंडक्ट कर रहे हैं उनके हवाले से और Teaching method के हवाले से जो हम आज सिंपल ही टॉपिक लेके आए हैं Fraction. Fraction के हवाले से जो है हम सीखने जा रहे हैं और फर्स्ट Fraction में हम पढ़ेंगे Types Of Fraction. उस टाइप में हम पढ़ेंगे first unit fractions, proper fraction, improper fraction, mix जिसको कंपाउंड Fraction बोलते हैं, होल Fraction और बस यही तीन नाम है। उसके बाद लाइक Fraction हम पढ़ेंगे, लाइक के बाद अनलाइक, इक्विवेलेंट Fraction, इन पांच ही Fraction को, सॉरी ये जो हमारे पास सेवन Fraction है उनके बारे में हम डिटेल से पढ़ेंगे। तो लेक्चर स्टार्ट करने से पहले प्लीज़ एक रिक्वेस्ट कि इस चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें, बेल आइकन को दबाएं ताकि हर नई वीडियो आप तक पहुंच सके। अब ये सीखेंगे कि Fraction में जो है सबसे पहले हमारे पास यूनिट Fraction आता है, ठीक है। यूनिट Fraction, यूनिट Fraction किसे कहते हैं? यूनिट Fraction, यूनिट Fraction वो Fraction है जिसमें हमारे पास न्यूमिनेटर जो है, न्यूमिनेटर और डिनोमिनेटर, आपको पता है कि Fraction में एक न्यूमिनेटर होता है, एक डिनोमिनेटर होता है, ठीक है। Fraction is equal to, Fraction क्या है एक्चुअली में, Fraction पार्ट अपान होल, ठीक है, पार्ट्स अपान होल है। और ऊपर जो होता है हमारा उसके हम बोलते हैं न्यूमिनेटर और नीचे होता है इनको बोलते हैं डिनोमिनेटर, ठीक है। ये बात थोड़ी ध्यान से याद रख लें। न्यूमिनेटर में हमारे पास वन होगा, ठीक है, डिनोमिनेटर में कुछ भी हो सकता है। तो यूनिट Fraction, यूनिट वर्ड का मतलब है वन। यूनिट Fraction उसे बोलते हैं जो हमारे न्यूमिनेटर के पास क्या हो, वन हो। न्यूमिनेटर में हमारे पास वन हो, वन अपान नाइन इस तरीके से, one upon two, one upon ten, one upon seven. तो ये हमारे पास न्यूमिनेटर वन है और इसे हम बोलते हैं यूनिट Fraction. बिल्कुल सिंपल ही है। उसके बाद हमारे पास आता है वेरी मेजर एंड इम्पोर्टेंट जो कहानी अभी स्टार्ट होगी, प्रॉपर Fraction।
प्रॉपर Fraction किसे बोलते हैं, थोड़ा ध्यान से याद रखें, ध्यान से देखें, ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है। अब प्रॉपर Fraction आपको पता है कि fraction is equal to N upon D, numerator upon D, part upon whole, ठीक है। Fraction N upon D, numerator upon D. अब प्रॉपर Fraction किसे बोलते हैं, इसके लिए हमने कुछ जो है ट्रिक्स बनाई है। आप प्रॉपर Fraction को पी डी करके मालूम याद कर लें। पी डी, पी डी का मतलब है प्रॉपर Fraction वो Fraction जिसका डिनोमिनेटर क्या हो, बड़ा हो, ठीक है, न्यूमिनेटर छो-, छोटा हो, लेस हो, और डिनोमिनेटर क्या हो, ग्रेटर हो। टू अपान नाइन, इसका न्यू डिनोमिनेटर बड़ा है, ठीक है। नाइन अपान इलेवन, ये हमारे पास क्या है, डिनोमिनेटर बड़ा है, ठीक है, ठीक है। इस तरीके से जो है ट्वेल्व अपान थर्टीन, इसका भी डिनोमिनेटर क्या है, बड़ा है, तो ये हमारे पास क्या है, प्रॉपर Fraction, ठीक है। प्रॉपर Fraction वो Fraction जिसका डिनोमिनेटर बड़ा हो, आप पीडी करके याद कर लें, प्रॉपर Fraction जिसका डिनोमिनेटर बड़ा हो। उसके बाद हमारा जो है इम्प्रॉपर Fraction आता है। इम्प्रॉपर Fraction, अब इम्प्रॉपर Fraction क्या है, वही सिंपल सी प्रॉपर Fraction में हमारा जो है डिनोमिनेटर बड़ा था, इम्प्रॉपर Fraction में जो है हमारे पास वो क्या होगा, न्यूमिनेटर जा क्या होगा, ग्रेटर होगा, ठीक है। इम्प्रॉपर में I N, ठीक है, इम्प्रॉपर जिसका न्यूमिनेटर बड़ा हो, nine upon eight, six upon two, three upon two, इसका न्यूमिनेटर बड़ा है, यही बड़ा है, ठीक है। तो ये हमारे पास क्या हो गया, सिंपल सी इम्प्रॉपर Fraction। इम्प्रॉपर Fraction के बाद जो है कहानी आती है कंपाउंड, जिसको हम मिक्स्ड होल Fraction भी कहते हैं। कंपाउंड जिसको हम होल Fraction भी कहते हैं, जिसको हम क्या कहते हैं, पीडी, मिक्स्ड Fraction भी कहते हैं, ठीक है। अब कंपाउंड Fraction है वो याद कर लें कि हमेशा जो है कंपाउंड Fraction वो प्रॉपर Fraction से मिलकर बनता है, ठीक है। ये एक नोट वाली पॉइंट है, आप थोड़ा जहन में रखें, ठीक है। जो भी टीचिंग के लिए जो, अ, टीच कर रहा है तो उसके लिए इम्पोर्टेंस है कि प्रॉपर Fraction किसे बोलते हैं। Proper fraction is equal to होल प्लस में हमारा प्रॉपर Fraction, ठीक है। कंपाउंड या मिक्स Fraction किसे बोलते हैं? होल प्लस में proper. Whole two whole one upon six, ठीक है, ये टू होल हो गया, ठीक है। वन अपान सिक्स, आपको पता है कि जिसका डिनोमिनेटर बड़ा होता है उसे हम क्या बोलते हैं? प्रॉपर Fraction। तो ये हो गया क्या? प्रॉपर Fraction, ठीक है। प्रॉपर Fraction इसे बोलते हैं जिसका वन अपान सॉरी जिसका डिनोमिनेटर क्या हो? ग्रेटर हो, ठीक है। ये प्रॉपर Fraction हो गया। प्रॉपर Fraction प्लस में होल मिलकर क्या बनते हैं? कंपाउंड होल या मिक्स्ड Fraction, ठीक है। ये है हमारे पास कंपाउंड Fraction, ठीक। Two whole six upon three. अब ये बताएं कि ये क्या हमारे पास कंपाउंड या होल या मिक्स Fraction है। देखें ये सिक्स अपान थ्री हमारा न्यूमिनेटर ग्रेटर है तो ये इम्प्रॉपर हो गया। याद रख लें कि ये कभी भी कंपाउंड Fraction नहीं है, ठीक है। क्यों? क्योंकि ये इम्प्रॉपर से जो है मिला हुआ है, उस वजह से ये इम्प्रॉपर है। हमारा जो डिनोमिनेटर छोटा है तो ये क्या है? ये कंपाउंड Fraction नहीं है, ये रॉन्ग है, ठीक है। Three whole two upon nine, denominator बड़ा है, ये हमारे पास प्रॉपर है तो ये कंपाउंड Fraction है, ठीक है। उसके बाद जो कंपाउंड Fraction के बाद हम सीखेंगे लाइक Fraction. साथ के इसके साथ प्लीज हमें कमेंट भी करें कि हमारी वीडियो आपको कैसे लग रही है करंटली, ठीक है। लाइक Fraction किसे बोलते हैं? Like fraction, fraction is equal to numerator upon denominator, you know very well, आपको पता है कि Fraction ये, ठीक है। लाइक Fraction किसे बोलते हैं? जिसमें हमारे डिनोमिनेटर क्या हो? सेम हो। कैसे? One upon four and two upon four, denominator is same, this is a like fraction, ठीक है, जिसमें हमारे पास क्या हो? डिनोमिनेटर सेम हो। Two upon three, four upon three, six upon three, ये हमारे पास क्या है? लाइक Fraction है, जिसमें denominator is equal to same three, ठीक है। उसके बाद हमारे पास है अनलाइक Fraction। अनलाइक Fraction, अब अनलाइक Fraction किसे बोलते हैं? वही सिंपल सी कहानी जो Fraction में हमने दोहराई है लाइक Fraction में, कि इसमें जो है डिनोमिनेटर क्या हो, डिनोमिनेटर सेम ना हो, डिफरेंट हो, ठीक है, डिफरेंट मुख्तलिफ हो। Two upon three and four upon five, denominator different, तो उसे हम बोलते हैं अनलाइक Fraction. लास्ट में हम सीखेंगे इक्विवेलेंट Fraction. लास्ट जो हम सीखेंगे इक्विवेलेंट Fraction, ठीक है। अब इक्विवेलेंट Fraction क्या होता है हमारे पास? इक्विवेलेंट Fraction हमारे पास क्या होता है? इक्विवेलेंट वो Fraction जिसको हम सिंपलेस्ट करें, सिंपलेस्ट करने के बाद उसकी वैल्यू जो है उसका Fraction हो वो इक्वल आए, सेम आए। लेट सपोज करते हैं कैसे six upon four and twelve upon eight. अब उनको सिंपलेस्ट करते हैं। आपको पता है कि सिंपलेस्ट कैसे बोलते हैं, किसे बोलते हैं सिंपलेस्ट? यही फॉर्म होती है, हम टेबल लगाते हैं, सिंपलेस्ट करते हैं। अब टू की टेबल इस पर कितनी मरतबा, फोर पर टू टाइम और सिक्स पर थ्री टाइम, तो three upon three upon two और फोर की टेबल इस पर टू टाइम, ट्वेल्व पर थ्री टाइम, तो थ्री अपान टू। देखो इनको सिंपलेस्ट किया तो आंसर सेम आया हमारे पास, ठीक है। तो उससे बोलते हैं इक्विवेलेंट Fraction. तो थैंक यू फॉर वाचिंग। एक बार वही कहानी जो दोहराते हैं, प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें, बेल आइकन को दबाएं और हमें कमेंट में बताएं कि हमारी वीडियो आपको कैसे लगी। Thank you for watching.